shatranj ka hathi को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। और शतरंज में जितने भी मोहरे इस्तेमाल होते हैं सभी को क्या कहते हैं ये भी सीख लेते हैं। सबसे पहले है राजा। राजा को इंग्लिश में The King कहा जाता है। दूसरे नंबर पर है रानी या वजीर, यानी कि रानी को वजीर भी कहा जाता है और रानी भी कहते हैं, इंग्लिश में The Queen कहा जाता है। उसके बाद आता है ऊँट। ऊँट को इंग्लिश में The Bishop कहते हैं, The Bishop. उसके बाद आता है घोड़ा। घोड़े को इंग्लिश में The Knight कहा जाता है, The Knight. हाथी को इंग्लिश में The Rook कहते हैं। वैसे हाथी को एलिफेंट कहते हैं, लेकिन जो शतरंज का हाथी है उसे रूक कहा जाता है। और जो प्यादा या सिपाही होता है उसको The Pawn कहते हैं। यानी कि शतरंज के बोर्ड पर कुल 32 मोहरे होते हैं, इनमें से आठ प्यादे होते हैं और बाकी मोहरे जोड़े में होते हैं। हर पक्ष के लिए एक राजा और एक रानी होती है और सफ़ेद मोहरों को पहले रखा जाता है। यानी कि जो दोनों खिलाड़ियों के पास सोलह-सोलह मोहरे होते हैं, जिनमें से एक राजा एक रानी होती हैं और बाकी सारे जोड़े में होते हैं और जो है आठ प्यादे होते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।